नमस्कार, आप सभी का स्वागत है CHS Study Capital के इस यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आप सभी को बताने आया हूं कि आपका रिजल्ट कब आएगा, क्योंकि लगातार आप लोगों ने हर एक वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ रहे थे कि सर रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट कब आएगा। फिलहाल अभी आंसर की भी आपकी नहीं आई है, तो आपके कुछ स्टेप्स होते हैं बच्चा, एग्जाम के बाद कुछ स्टेप्स होते हैं, उनको BHU फॉलो करता है और उन्हीं के अपने स्टेप्स पे वो चलता है। जिस जिस हिसाब से मैंने आपको एक वीडियो दी थी कि एग्जाम के बाद क्या करना है, एग्जाम के बाद किस तरीके से आपके स्टेप्स होते हैं, तो स्टेप बाय स्टेप मैंने बताया था, उसमें मैंने रिजल्ट के लिए भी जिक्र किया था। लेकिन इस वीडियो में मैं सेपरेट बताने वाला हूं आपका रिजल्ट कब आएगा। तो वीडियो में मैं आगे बढ़ूं उससे पहले अगर आप कोई भी ये वीडियो पहले देख रहे हैं या CHS Study Capital पे पहली बार जुड़े हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि एग्जाम से लेके काउंसलिंग तक कोई एकमात्र चैनल है जो आपके लिए खड़ा है, कोई एकमात्र परिवार है जो आपके लिए खड़ा है, तो वो है CHS Study Capital का चैनल और CHS Study Capital का परिवार। तो अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपकी काउंसलिंग में भी बड़ी मदद होने वाली है और हम लोग काउंसलिंग में साथ खड़े रहते हैं। आप आएंगे तो सबसे पहले अगर आप किसी का चेहरा देखेंगे तो Suraj Sir और विपुल सर का होता है। तो काउंसलिंग में हर एक अपडेट्स के लिए भी साथ में वहां पे ऑफलाइन ग्राउंड पे आके हम लोग जिस तरीके से मदद करते हैं, अगर आप मदद का लाभ उठाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और हर एक अपडेट के साथ में जुड़े रहिएगा। आगे बढ़ते हैं वीडियो के, मैं दिखाता हूं पहले। अगर मैं 2023 की बात करूं तो 23 में जो है आपका रिजल्ट है थोड़ा पहले आया था। क्यों? क्योंकि आपका एग्जाम भी थोड़ा सा पहले हुआ था, तीन दिन आपका एग्जाम पहले हुआ था और उसी तरीके से आपका जो रिजल्ट भी है वो पहले आया था, एक या दो जून में ही आपका रिजल्ट आ गया था। लेकिन इस बार आपका जो स्टेप रहने वाला है, आपका आंसर की आएगा, मैंने बताया था, लेकिन उसके पहले आपका प्रोविजनल आंसर की आता है। प्रोविजनल आंसर की आता है आपका 15 जून को, 15 मई को, और 15 मई को प्रोविजनल आंसर की आने के जस्ट बाद आपको दो दिन का समय दिया जाता है, उसमें आप क्लेम कर सके, ताकि आप अगर आपका क्वेश्चन का आंसर मैच कर रहा है कुछ और और BHU ने कुछ और कर रखा है और आपको लगता है कि मेरा वाला सही है, तो आप क्लेम कर सकते हैं 16 और 17 को। उसके बाद फाइनल आंसर की आती है 25 मई को। 25 मई को फाइनल आंसर की आता है और कहीं ना कहीं आपको आधा अधूरा रिजल्ट तो मिल जाता है। उसी वक्त आप एनालिसिस कर सकते हैं अपने आप की कि मेरा होगा या नहीं होगा या मेरे कितने मार्क्स आ रहे हैं। देन फाइनल आपका आता है रिजल्ट डेट, यानी जिसे हम परिणाम का दिन कहते हैं, परिणाम की घड़ी कहते हैं। तो परिणाम की घड़ी और परिणाम का दिन कब है भाई? 5 जून को। 5 जून को हो सकता है मध्यरात्रि को आपका रिजल्ट आए, या हो सकता है 6 जून की सुबह आए, या हो सकता है 5 जून की सुबह आए। कब आता है विशेष तौर पे अगर आप CHS Study Capital के चैनल को सब्सक्राइब करके रखते हैं तो सबसे पहले हम आपको अपडेट करते हैं और समय पर करते हैं। तो ये है आपका ओवरऑल रिजल्ट आने का दिन, यानी कि 5 जून को 2024 में रिजल्ट आने की पूरी की पूरी संभावनाएं हैं। और साथ में ये BHU के ऑफिशियल अपडेट है जो मैं आपको बता रहा हूं, ये ऑफिशियल तौर पे उनके बुलेटिन पे लिखा हुआ है कि 5 जून को मैं अपना रिजल्ट पब्लिश करूंगा, चाहे वो क्लास नाइन्थ का स्टूडेंट हो, चाहे eleventh arts, eleventh maths, eleventh bio, eleventh commerce का स्टूडेंट हो।
आगे अगर मैं बात करूं तो अगर आपके छोटे भाई बहन है कोई जो CHS 2025 की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो उनके लिए आपको करना क्या है, जिस तरीके से आपने स्टेप्स को फॉलो किया था, CHS JNV Capital का आपने प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड किया था, उसके बाद में कोई भी समस्या आती थी आप इस नंबर पर कांटेक्ट करते थे। आप अगर इस नंबर पर कांटेक्ट करते तो आपको लिंक भी मिल जाएगा, ऐप का आपको लिंक भी प्रोवाइड कर देगी हमारी टीम, और साथ में हर एक चीज़ आपको बाकायदा समझा देगी अगर आप कॉन्टैक्ट करते हैं तब। उसके बाद अगर आप ऑफलाइन जुड़ के तैयारी करना चाहते हैं, अपने आपको आप प्रिपेयर कराना चाहते हैं CHS एंट्रेंस एग्जाम के लिए या किसी भी एंट्रेंस एग्जाम के लिए, तो आप आ सकते हैं। Nine five zero double six double two triple one पे आप कॉल करिएगा, वहां पे हमारी टीम आपको बेहतर तरीके से समझाएगी। और साथ में मैं बता दूं आपको, इलेवेंथ की तैयारी हो, ट्वेल्थ की तैयारी हो, या ट्वेल्थ के बाद आप आ, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, या अपना टेंथ के साथ ही फाउंडेशन बिल्ड करना चाहते हैं इलेवेंथ CHS के लिए, तो आप आ सकते हैं। हमारे यहाँ पे एकेडमिक्स कम एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी होती है। एकेडमिक्स के साथ में आपको किस तरीके से कॉम्पिटेटिव एग्जाम में अपने आपको प्रिपेयर कराना है, वो बेहतर तैयारी आपको CHS Study Capital Academy की टीम अच्छे से कराएगी आपको। तो आप बेहतर तरीके से बिना किसी झिझक के आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे ऑफलाइन सेंटर को या ऑनलाइन कोर्स को, ठीक है। अब एक चीज़ और है कि अगर आप ऑनलाइन ज्वाइन कर लेते तो ऑफलाइन ज्वाइन करने का क्या फायदा सर, तो अगर आप ऑफलाइन ज्वाइन करते तो आपको ऑनलाइन हम फ्री दे देंगे, ठीक है, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। उसके साथ 15 मई को जिस दिन आपकी प्रोविजनल आंसर की आने वाली है, उसी दिन CHS Study Capital पर होने वाला है बिग अनाउंसमेंट, ये आपके लिए बड़ा सरप्राइज रहने वाला है। तो इस सरप्राइज को मिस नहीं करना है, जरूर ज्वाइन होना है इस सरप्राइज में, ताकि आपके लिए CHS 2024 वाले बच्चों के लिए भी बहुत ज्यादा बेनिफिशियल चीज इसमें मिलने वाली है। सरप्राइज है तो भाई सबके लिए है, और CHS 2025 वाले बच्चों के लिए भी होने वाली है, तो जुड़ना मत भूलिएगा। अगर आपके छोटे भाई बहन हो या अगर आपने कोई क्लास में है, अगर आपके स्कूल के कुछ जूनियर्स हैं, तो उनको जरूर रिकमेंड करिएगा कि 15 मई को जरूर जुड़े। अभी के लिए बस इतना ही, इस वीडियो में बस इतना ही। Wish all the very best. पढ़ाई करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।